नमस्कार आप सारे भी द्यार्थियों को खेच से आप लोग उमीद करते हैं सभी लोग बहतर होंगे आप सारे भी द्यार्थियों को पता है कि पिछले दिन 9 माई 2024 को अपने ऑफलाइन सेंटर अंकुस मैथेमेटिक्स में ब्लड डोनेशन कैम का आयोजन किया गया था जैसा क कि आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं और आप सबको सबसे पहले ब्लड डोनेशन में जितने भी छात्र जो है या छात्रा बढ़ चड़ करके भाग लिए ब्लड डोनेट किये और कहीं ने कहीं समाज के हित में काम किये क्योंकि आप सभी को पता है कि ठोन जो है वो कि किसी फैक्टरी में किसी मशीन द्वारा नहीं बनता है इस चीज को अब खोभी समझें और आगे आए उस चीज के लिए ही मैं खास करके यह बीडियो बना रहा हूं और उन सारे विद्ध्यार्थियों को जो ब्लड डोनेट किये चीजों को कॉपरेट किये लोगों को कह सकते म हमारे तरफ से हाथ जुड़कर के परणाम है नमस्कार है आभार है साथु बाद है बहुत बहुत अच्छी बात है बहुत आपने सराहनिये काम किया है और मैं आपको बता दू कि कल के डोनेशन में आपका 409 जो है वह बलड आपका डोनेट किये आप लोग और यह आंकडा एक बहुत अपने आप में बहुत बड़ा आँकड़ा है एक बहुत बड़ी achievement है बहुत बड़ी उपलब्दी है और ये achievement जो है अंकुष mathematics परिवार जितने भी कह सकते हैं हमारे विध्यार्थी लोग हैं हमारे मैनेज्मेंट लोग हैं सब को यह चीजे जाता है पहली बात यह दूसरी नमबर बात आप सारे द्यार्थी को मैं ये बता दू कि आज जो है दस मई है और आज ही साम के पांच बजे से जो है गणीत का नया बैच ओफलाइन भी शुरू हो रहा है और ओनलाइन भी है स्टार्ट हो रहा है ठीक है और ओनलाइन जो हमारा ये बैच है वो अप्ल सुरू हो रहा है और मैं आपको ये बता दू कि ये ओफर जो बरसगांट में आया है वो आज फुल एंड फाइनल जो है लास्ट हो रहा है मतलब जो भी द्यार्थी पटना में और फ्राइन जुड़ना चाहते हैं वो आज ही आकर के जो है आप पच्पन सो के जगह पर पच 50% का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए आपको कूपन कोडेक अंकुष 50 लगाना होगा अगर आप में से कोई विद्यार्थी रिजनिंग पढ़ना चाहेंगे तो इनका जो बैच है बिजैसर का हुआज साम में 4 बजे से स्टार्ट हो रहा है एक आपका 10 बज सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा अंकुष और ओफीशल अप्लिकेसन को डाउलोड करना पड़ेगा और यहीं पर क्लासेज आपको ओनलाइन लाइव दी जाएगी आपका किसी भी तरह का दिक्कत परसानी होगा यहाँ पे कॉल वर्ट सब आपको नंबर दिया है इ फिर से एक बार बता दो कि ओफर यह आज आपका 10 मई को समाप्त हो रहा है और कल से 11 मई से वापस पहले वाली जैनमीन जो फी है वो रह जाएगे ठीक है धन्यबाद एक बार फिर से बहुत-बहुत आभार उन सारे चात्रयों चात्राओं का जिन्होंने ब्लड डोनेट करक समाज को एक कदम और बढ़ाने का काम किया है अपने बहुत-बहुत आभार धन्यबाद